Hi guys, welcome back to my channel and आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक प्रोडक्ट का review. So without wasting our much more time let's walk into the video. Guys, आज जिस प्रोडक्ट का REVIEW मैं शेयर करने जा रही हूँ वो है MAC Prep+Prime Skin Base Visage. So guys, सबसे पहले बात करते हैं ये दिखता कैसा है। सो, ये आपको सबसे पहले कुछ कार्डबोर्ड, ब्लैक कार्डबोर्ड में रिसीव होता है एंड जब आप इसे ओपन करते हो तो आपको कुछ ग्लास बॉटल में रिसीव होता है। ऐसा कुछ सेम टू सेम वैसा ही लिखा है जो कि इस कार्डबोर्ड बॉक्स में लिखा है। तो गाइज अब बात करते हैं इसके प्राइस की, ये मुझे कितने का मिला। सो गाइज इसका प्राइस मुझे नहीं मालूम है क्योंकि ये मुझे एक Insta store ने एज अ गिफ्ट दिया है, क्योंकि उन्होंने एक गिव अवे अनाउंस किया था जिसमें उन्होंने एट विनर सेलेक्ट करने थे, उसमें से एक विनर मैं थी। सो इसलिए मुझे उन्होंने सेंड किया है ये मैक का prep plus prime skin base visage. So guys, अगर आपको ये प्रोडक्ट बाय करना है तो आप इस Insta store पर जाकर बाय कर सकते हैं, क्योंकि ये मैंने गूगल पर बहुत सर्च किया बट मुझे ये प्रोडक्ट नहीं मिला कहीं भी एंड YouTube पर भी इसका कोई REVIEW नहीं है, इसलिए मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर कर दूं हिंदी में भी। सो, अब बात करते हैं इसकी एक्सपायरी डेट की। सो, ये एक्सपायर होगा 2023 में, ये बना है 2020 में। अब बात करते हैं कि इस बॉटल में आपको कितना प्रोडक्ट रिसीव होता है। सो, इसमें टोटल 35 ml product आपको मिल जाता है। सबसे पहले बात करते हैं ये खुलता कैसे है। सो, आपको कुछ ऐसा मिल जाता है, आपको सिंपली इसको ट्विस्ट कर कर ऐसे पंप करना है। एक पंप और लिया मैंने, फिर से लगा रही हूँ मैं। सो गाइज आपको कुछ डिफरेंस दिख रहा है क्या? मैंने फोर पंप्स लगाए हैं एंड वन पंप में ये काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट निकल आता है। हैंड पर लगाया है तो वो दिख रहा है डिफरेंस, बट फेस पर लगाया तो नहीं दिख रहा। ये मैंने एक पंप ही लगाया है हैंड पर, इस हैंड पर लगाया मैंने। काफ़ी ज़्यादा ठीक लग रहा है, डिफरेंस दिख रहा है कि मैंने कुछ लगाया है इस हैंड पर, बट फेस पर मैंने फोर पंप्स लगाए हैं एंड अभी तक मुझे कोई डिफरेंस नहीं दिख रहा। अब मैं एक काम करती हूँ, मैं इधर लगाती हूँ अपनी Fingertips से एक पंप। गाइस देख सकते हो कितना ज़्यादा निकल आता है। मैं पहले वन पंप लगाती हूँ, Beauty blender से नहीं लगाऊंगी, हैंड से लगाऊंगी, I mean finger से।
सो गाइस कुछ तो दिख रहा है डिफरेंस हाथ से, बहुत ज़्यादा तो नहीं दिख रहा बट ठीक है वन पंप में। सो गाइस आप इसे फाउंडेशन की तरह यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि उन्होंने मुझे कहा था कि ये फाउंडेशन ही है, बट आप फाउंडेशन की तरह यूज़ नहीं कर सकते, इसे एज अ बेस यूज़ कर सकते हैं। एंड ये स्किन बेस ही लिखा हुआ है, सो बेस के लिए दैट्स गुड। सो गाइज अगर आप इसे अपने Fingertips की हेल्प से लगाते हैं तो ये आपको थोड़ा सा ज़्यादा इफेक्ट देता है, बट अगर आप इसे Beauty blender से लगाते हो तो ये आपको कुछ खास फ़र्क नहीं दिखाएगा। सो, ये मैंने इस साइड अपनी Fingertips से लगाया है एंड ये मैंने Beauty blender से लगाया है। सो, मुझे ये वाली साइड ज़्यादा बेटर लग रही है इससे। सो गाइज अब बात करते हैं ये बना कहाँ है। सो, यहाँ पर लिखा हुआ है मेड इन चाइना। सो ये चाइना में बना हुआ है। तो गाइज अगर आपको इंग्रेडिएंट्स देखने हैं तो मैं आपको साइड में इंसर्ट कर रही हूँ पिक्चर, आप देख लीजिए। सो गाइज अब बात करते हैं कि ये प्रोडक्ट हमें बाय करना चाहिए या नहीं। सो, आप बाय कर सकते हैं क्योंकि ये स्किन बेस है, तो स्किन बेस की तरह तो ये ठीक है क्योंकि बेस के ऊपर बहुत कुछ लग जाता है, foundation, concealer, compact, loose powder, बहुत कुछ लग जाता है। तो as a base worth it है, आप ख़रीद सकते हैं। बट उन्होंने मुझे कहा था कि ये Skin Base Visage है, मतलब फाउंडेशन, तो ये फाउंडेशन की तरह बिल्कुल मत खरीदिएगा क्योंकि आप फाउंडेशन का मतलब ही ये होता है कि वो आपके ब्लैमिशेस, एसन मार्क्स और डार्क स्पॉट्स को रिमूव करे, छुपाए, और ये बिल्कुल आपको वैसा इफेक्ट नहीं देगा क्योंकि इसकी फुल कवरेज, फुल कवरेज तो बहुत दूर की बात, इसकी मीडियम कवरेज भी नहीं है। तो एज अ बेस आप यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल ये आपको क्रीम की तरह है, इसका टेक्सचर भी क्रीम की तरह है, बेबी क्रीम। तो गाइज यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड मेरे चैनल को Subscribe कीजिएगा। बाय बाय गाइज, मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट इसमें से निकल जाता है। ट्रेजिडी नहीं।